दिल्ली को राजनीति की राजधानी कहा जाता है और जब बात राजनीति की आती है तो भाई नीतीश कुमार का नाम लेना लाजमी हो जाता है। लेकिन आज हम बात राजनीति की नहीं करेंगे, बात खेल की कर रहे हैं, cricket की कर रहे हैं, लेकिन नाम नीतीश का लेंगे। Nitish Kumar Reddy, जिन्होंने दिल्ली में ही फिरोज शाह कोटला में कमाल का प्रदर्शन किया, जिसकी बदौलत भारत ने छियासी रन से बांग्लादेश को हराते हुए कर लिया तीन मैचों की टी ट्वेंटी I series में एक मैच पहले ही कब्जा। स्वागत है E S P N cricket Hindi में। हम बात कर रहे हैं भारत और बांग्लादेश के बीच खेले गए दिल्ली के फिरोज शाह कोटला में दूसरे टी ट्वेंटी I की, जहां पर भारतीय टीम ने लगातार सातवीं बार अपने घर में टी ट्वेंटी I series जीती है, जो अब दूसरी सर्वश्रेष्ठ टीम बन गई है। उनसे ऊपर सिर्फ ऑस्ट्रेलिया है, जिन्होंने आठ बार अपने घर में सीरीज जीती है लगातार। साथ ही साथ पिछले बाईस मैचों में भारत के नाम इक्कीस जीत है। टी ट्वेंटी I में सिर्फ एक मुकाबला हारे थे पिछले बाईस मैचों में, जो जिम्बाब्वे में टीम इंडिया को हार मिली थी। और ये सब दिल्ली में कैसे हुआ? वो हुआ Nitish Kumar Reddy के कमाल की बल्लेबाजी की बदौलत। सिर्फ दूसरी बार टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में वो बल्लेबाजी कर रहे थे। जिस वक्त वो आए, तीन विकेट भारत की जल्दी गिर गई थी। पावर प्ले में ही ऐसा लग रहा था कि टीम इंडिया थोड़ी सी संकट की स्थिति में है, लेकिन वहां पर कमाल की पारी खेली। लगातार चौके और छक्के जड़ते हुए उन्होंने अर्धशतक पूरा किया। Rinku Singh के साथ कमाल की साझेदारी, उनचास गेंदों पर एक सौ आठ रन की वो साझेदारी ने ही इस मैच को पूरी तरीके से पलट दिया। Rinku Singh ने भी शानदार अर्धशतक जड़ा। लेकिन बात नीतीश कुमार की हम कर रहे हैं और बात यह भी कर रहे हैं, सवाल आप पर छोड़ रहे हैं कि क्या पंड्या का शानदार बैकअप नीतीश कुमार के रूप में भारत को मिल गया है? वो इसलिए कि आज आप देखिए, नई गेंद से भी उन्होंने गेंदबाजी की, दो विकेट भी चटके, चार ओवर में तेईस रन दिए। तो गेंद से या बल्ले से, दोनों ही जगह वो प्रदर्शन शानदार कर रहे हैं। पांड्या का बैकअप कहना थोड़ी जल्दबाजी होगी, लेकिन फिर भी ये तो जरूर कह सकते हैं कि आने वाले समय में भारत के लिए शानदार खबर। वैसे भारत ने दो सौ इक्कीस रनों का स्कोर खड़ा किया था और ये सब कुछ मुमकिन हुआ था, जैसा हमने पहले बताया, Nitish Kumar Reddy और Rinku Singh की उस साझेदारी की बदौलत। साथ ही साथ मिडिल ओवर्स में टीम इंडिया ने अपने टी ट्वेंटी I इतिहास में दूसरा सबसे ज्यादा रन जोड़ा, एक सौ सैंतीस रन। पर बांग्लादेश की तरफ से उस दौरान भी एक गेंदबाज ऐसा था जिसकी गेंद को पढ़ पाना किसी तिलिस्म से कम नहीं था। Taskin Ahmed चार ओवर सोलह रन दो विकेट, नई गेंद से संजू सैमसन को आउट करते हैं, पुरानी गेंद से Rinku Singh को आउट करते हैं, लेकिन उसके अलावा कोई भी बांग्लादेशी गेंदबाज कुछ खास प्रभावित नहीं कर पाया। रिशाद ने तीन विकेट जरूर लिए, लेकिन पचास से ज्यादा रन लुटाए। तो तस्कीन कहां गेंदबाजी कर रहे थे? अब बात गेंदबाजों की प्रयोगशाला की। जी हां, दिल्ली में सात गेंदबाजों का टीम इंडिया ने इस्तेमाल किया।
और उन सातों ही गेंदबाजों को विकेट भी मिली। यह भी एक रिकॉर्ड है भारतीय टीम का, टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में किसी एक मुकाबले में सबसे ज्यादा गेंदबाजों से गेंदबाजी कराई गई हो, सात, और उन्होंने विकेट यानी कम से कम एक गेंदबाज ने एक विकेट जरूर ली हो। यह भी सूर्यकुमार यादव की एक प्रयोगशाला हम कहें तो शायद गलत नहीं होगा, हर एक गेंदबाजों के नाम विकेट्स। हालांकि चलते चलते अगर बांग्लादेश की बात करें तो एक पॉजिटिव उनके लिए जरूर रहा कि Mahmudullah ने एक अच्छी पारी के लिए इकतालीस रन किए, लेकिन उससे पहले पावर प्ले में ही तीन विकेट गंवाना शायद वहीं से बांग्लादेश मैच में पीछे हो गई थी। अब अगर आगे का हम सोचें, हैदराबाद में आखिरी मुकाबला खेला जाना है, भारतीय टीम पहले ही दो शून्य से आगे हो गई है, तो क्या उस मुकाबले में कुछ खिलाड़ियों को आराम दिया जा सकता है? क्या हर्षित राणा डेब्यू करते हुए नजर आ सकते हैं? क्या जितेश शर्मा जो बाहर बैठे हुए हैं वो कीपिंग कर सकते हैं? वो इसलिए भी कि आज संजू सैमसन जिस अंदाज में खेल रहे हैं, पिछली पांच पारियों को अगर आप देखें, एक अंठावन को छोड़ दें तो दो डक्स, उसके अलावा पिछले मैच में भी कुछ खास नहीं, इस मैच में भी सोलह रन की पारी। क्या जितेश शर्मा को मौका मिलेगा या संजू सैमसन को एक और मौका जरूर देना चाहेगा टीम मैनेजमेंट?